प्रिये देशवाचियों, बीते दिनों जब हम अपना स्वतंत्रता दिवस मना रहे थे, तब एक दिल्चस्प खबर पर मेरा ध्यान गया। ये खबर है हमारे सुरक्षावलों के दो जाबाज किर्धारों की। एक है सोफी और दूसरी विदा। सोफी और विदा इंडियन आर्मी के श्वान है डॉग्स है और उन्हें चीफ आफ आर्मी स्टाप कमंडेशन कार्ट से सम्मानित किया गया है। सोफी और विदा को ये सम्मान इसलिए मिला कि इन्हों ने अपने देश की रक्षा करते हुए अपना कर्तव्य बक्षु भी निभाया है। हमारी सेनाओं में हमारे सुरक्षा बलों के पास ऐसे कितने ही बहदुर स्वान है डॉग्स हैं जो देश के लिए जीते हैं और देश के लिए अपना बलिदान भी देते हैं। कितने ही बमधमाकों को, कितनी ही आतंकी साजिसों को रोकने में, ऐसे डॉक्स ने बहुत एहम भूमिका निभाई है। कुछ समय पहले, मुझे देश की सुरक्षा में डॉक्स की भूमिका के बारे में बहुत विस्तार से जानने के बिला। कई किसे भी सुने, एक डॉक्स बलराम ने 2006 में अमरनात यात्रा के रास्ते में बड़ी मात्रा में गोला बारुत खोज निकाला था। 2002 में भावना ने आईडी खोजा था। आईडी निकालने के दोरान आतंकीों ने विस्पोट कर दिया और स्वाम शहीद हो गए। दो-तीन वर्स पहले, 36 गड के बीजापूर में, CRPF का स्निफर डॉक, क्रेकर भी आईडी ब्लास्ट में शहीद हो गया था। कुछ दिन पहले ही आपने शायद टीवी पर एक बड़ा भाव करने वाला द्रश्य देखा होगा, जिसमें बीड पुलीस अपने साथी डॉक रॉकी को पूरे सम्मान के साथ आखरी विदाई दे रही थी। रॉकी ने तिन सो से जादा केसों को सुलजहने में पुलीस की मदद की थी। डॉक्ट की डिजास्टर मैनेजमेंट और रिश्क्यू मिस्सन्स में भी बहुत बड़ी भूमिका होती हैं। भारत में तो नेश्टनल डिजास्टर डिस्पॉंस फोर्स एंडी आरेफ ने ऐसे दरजनों डॉक्ट को स्पेशली ट्रेइन किया है। कहीं भूकम पाने पर, इमारत गिरने पर, मलवे में दबे, जीवित लोगों को खोज निकालने में ये डॉक्स बहुत एक्सपर्ट होते हैं। साथ्यों मुझे यह भी बताया रहा कि इंडियन ब्रीड के डॉक्स भी बहुत अच्छे होते हैं, बहुत सक्षम होते हैं। इंडियन ब्रीड में मुधोल हाउंड है, हिमाचली हाउंड है, ये बहुत इच्छी नस्ले है। राज पलायम, कन्नी, चिप्पी पर आई और कुम्बाई भी बहुत शांदार इंडियन ब्रीड्स हैं इनको पालने में खर्च भी काफी कमाता है और ये भारतिय माहोल में डले भी होते हैं अब हमारी सुरक्षा एजेंशियों ने भी इन इंडियन ब्रीड्स के डॉक्स को अपनी सुरक्षा दस्ते में सामिल कर रही हैं पिछले कुछ समय में आर्मी, CISF, NSG ने मुदोल हाउन डॉक्स को ट्रेन करके डॉक्स कोड में सामिल किया है CRPF ने कॉंबाई डॉक्स को सामिल किया है इंडियन कॉंसिल आफ अगरिकल्चर रिसर्च भी भारतियन नसलके डॉक्स पर रिसर्च कर रही है मक्सद यही है कि इंडियन ब्रीड्स को और बहतर बनाया जा सके और उप्योगी बनाया सके आप इंटरनेट पर इनके नाम सर्च करिए, इनके बारे में जानिए, आप इनकी खुबसूरती, इनकी क्वालिटी देखकर हिरान हो जाएंगे अगली बार जब भी आप डॉग पालने की सोचें, आप जरूर इन में से ही किसी इंडियन ब्रीड के डॉग को घर लाएं आत्म निरभर भारत जब जन मन का मंत्र बनी रहा है, तो कोई भी खेत्र इससे पीछे कैसे छुट सकता है